नमस्ते, मैं हूं रविंद्र गौतम और आप देख रहे हैं BluntlySpeaking. आज हम जिस मुद्दे के ऊपर बात करने आए हैं, आज का जो टाइटल हमने चुना है, टॉपिक चुना है कि Mainstream Media किसके कब्जे में है। हो सकता है कुछ लोग कह भी रहे हो, सोच भी रहे हो कि Mainstream Media किसी के कब्जे में हो सकता है क्या? अगर Mainstream Media कब्जे में नहीं है तो किस Media को Godi Media का टाइटल दिया गया है? और यदि Mainstream Media कब्जे में नहीं है तो ऐसी महामारी में जब सरकारों की घोर लापरवाही के बावजूद इतनी मौतें हो रही हैं, इतनी अफरा तफरा मची हुई है, तो ऐसे में कहां से ये सिस्टम वर्ड निकल के आया और ये सिस्टम किसका है, ये भी पता लगाना होगा कि जब सिस्टम की बात करते हैं, यानी कि यहां पे सिस्टम फेल है, सरकारें कोई भी फेल नहीं है। लेकिन बार-बार मैंने पूछा है कि आखिर वो सिस्टम है किसका जो सिस्टम फेल हो गया है। और जब हम Mainstream Media की बात करते हैं, तो चाहे वो हेल्थ की बात हो, एजुकेशन की बात हो, लोगों की भूखमरी की बात हो, जो भूख से मर रहे लोग हैं उनकी बात हो, बाढ़ में जो घर डूब जाते हैं, ढह जाते हैं, हर साल बाढ़ें आती हैं, लेकिन उसके बावजूद उसके ऊपर Mainstream Media हमेशा 30 मिनट का, 60 मिनट का, 2 3 4 कैप्सूल चला के उसके बाद इतिश्री कर लेती है। लेकिन कुछ ऐसे राजनीतिक मुद्दे होते हैं जिनके ऊपर लगातार डिबेट पे डिबेट, डिबेट पे डिबेट, डिबेट पे डिबेट करते रहते हैं। बहुत सारे ऐसे गैर जरूरी मुद्दे होते हैं जिसपे एक एक डेढ़ डेढ़ महीने तक लगातार कवरेज करी जाती है और उसके बाद हासिल कुछ नहीं होता। क्या Mainstream Media सरकार के कब्जे में है, नेताओं के कब्जे में है या बड़े-बड़े व्यापारियों के कब्जे में है? कल एक बड़े चैनल के ऊपर, जो देश का नंबर 1 न्यूज चैनल अपने आप को कहलाता है, हालांकि किसी ने बताया कि वो भी देश का नंबर 2 चैनल हो गया, लेकिन दोनों लोग अपने अपने आप को नंबर 1 मानते हैं। उस पे देश के बड़े व्यापारी लाला Ramdev का इंटरव्यू था, क्योंकि उन्होंने डॉक्टर्स पर कुछ गंभीर आरोप लगा दिए और उसके लिए IMA से कुछ डॉक्टर्स उस शो पे थे, दो डॉक्टर थे, Dr. Rajan Sharma और डॉक्टर लेले और लाला Ramdev. उस शो पे जो इंटरव्यू चल रहा था, चर्चा यही थी कि जो उन्होंने बयान दिया था उस पे हालांकि उन्होंने बाद में माफी मांग ली थी। डॉक्टर हर्षवर्धन जो भारत के स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्होंने रिक्वेस्ट करी थी कि आप अपना बयान वापस लें, कार्यवाही नहीं करी थी ऐसे बयान के ऊपर, जबकि खुद डॉक्टर हर्षवर्धन डॉक्टर हैं, लेकिन उन्होंने रिक्वेस्ट करी थी। उनकी क्या मजबूरियां हैं वो वही जानते हो। लेकिन कल वाले शो की मैं थोड़ी सी चर्चा इसलिए करना चाहूंगा, जब हम बात कर रहे हैं Mainstream Media कब्जे में है, कल वाले शो में बा, लाला Ramdev, बार बार मैं बाबा निकल जाता है क्योंकि सुनते आए हैं, बट अब वो चूंकि लाला Ramdev हो चुके हैं तो हमें लाला Ramdev कहना चाहिए। तो लाला Ramdev के फ्रेम में उनकी जो तथाकथित एकमात्र कोरोना से लड़ने की दवाई वो उन्होंने डिस्प्ले कर रखी थी। चलिए कोई बात नहीं। फिर उसके बाद बीच-बीच में स्वाइप्स भी उनके चल रहे थे। तो मेरा सवाल यह है कि जो कल का इंटरव्यू था उसमें इस तरह से प्रोडक्ट डिस्प्ले क्यों था? क्या वो इंटरव्यू Sponsored था या और क्या वजह हो सकती है? इन सब विषयों पे हम चर्चा करेंगे।